Welcome to Dream KBC GK.
दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर रसायन विज्ञान के परमाणु संरचना से संबंधित जनरल नॉलेज के सामान्य ज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो और दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, कण बोसोन नाम का संबंध किस नाम से है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकती हो और अपना नॉलेज भी चेक कर, कर सकती हो। टोटल पचास क्वेश्चन है, पचास में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट आपके सही होते हैं आपको कमेंट करके हमें बताना है, खुद का नॉलेज चेक करना है। तो इसका उत्तर है एस एन बोस से संबंधित है कण बोसोन नाम का संबंध। क्वेश्चन नंबर टू, क्वांटम संख्याएं कितने प्रकार की होती है? इस क्वेश्चन का उत्तर है ऑप्शन डी, चार प्रकार की होती है क्वांटम संख्याएं। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से किस तत्व की परमाणुकता एक होती है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी आर्गन। तो आर्गन तत्व की परमाणुकता एक होती है। क्वेश्चन नंबर फोर, किसी तत्व की द्रव्यमान संख्या किससे संदर्भित की जाती है? इस क्वेश्चन तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या से संदर्भित की जाती है किसी तत्व की द्रव्यमान संख्या। अगला क्वेश्चन, किसी तत्व की परमाणु संख्या किससे संदर्भित की जाती है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन है प्रोटॉन की संख्या से संदर्भित की जाती है किसी तत्व की परमाणु संख्या। क्वेश्चन नंबर सिक्स, किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित कारण होते हैं। तो, तो किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित कण होते हैं, यहाँ पे कण है तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित कण। क्वेश्चन नंबर सेवन, नाभिक के धनावेशित होने की खोज की थी। तो नाभिक के धनावेशित होने की खोज किसने की थी? इस क्वेश्चन का उत्तर है ऑप्शन बी रदरफोर्ड ने की थी नाभिक के धनावेशित होने की खोज। क्वेश्चन नंबर एट, दो या अधिक समान परमाणु से जुड़ने से बनता है। इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन है अणु। दो या अधिक समान परमाणु से जुड़ने से बनता है अणु। क्वेश्चन नंबर नाइन, कौन सा युग्म सही है? इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन डी विस्फोटक टीएनटी युग्म सही है।
क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय परमाणु विज्ञान के पितामह किसे कहा जाता है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन है होमी जे भाभा को भारतीय परमाणु विज्ञान के पितामह कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, कैथोड किरण ट्यूब किसका भाग है? तो इसका उत्तर है option B C television set का भाग है कैथोड किरण tube television set. Question number twelve, निम्न में से किसका उपयोग विस्फोटक के रूप में किया जाता है? इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन है नाइट्रोग्लिसरीन। तो नाइट्रोग्लिसरीन का उपयोग विस्फोटक के रूप में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, वह तत्व जिसका परमाणु क्रमांक एवं परमाणु भार समान होता है। तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन तत्व जिसका परमाणु क्रमांक एवं परमाणु भार समान होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सूर्य के द्वारा विक-, विकृत ऊर्जा का कारण क्या है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन। तो नाभिकीय संलयन है सूर्य के द्वारा विकृत ऊर्जा का कारण। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, 1903 में परमाणु का सिद्धांत किसने दिया था जिसके कारण हम इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बारे में जानते हैं? तो इसका उत्तर है option B J J Thomson. तो 1903 में जे जे थॉम्सन ने परमाणु का सिद्धांत दिया था जिसके कारण हम इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को जानते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, परमाणु का कौन सा मॉडल क्रिस्म-, क्रिसमस पुडिंग के समान है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन है थॉम्सन का मॉडल। तो थॉम्सन का मॉडल क्रिसमस पुडिंग के समान है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, परमाणु की संरचना की वर्तमान अवधारणा किस वैज्ञानिक द्वारा दी गई है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी नील्स बोहर द्वारा दी गई है परमाणु की संरचना की वर्तमान अवधारणा। क्वेश्चन नंबर एटीन, 1932 में न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? इस क्वेश्चन का उत्तर है ऑप्शन बी जेम्स चाडविक। तो जेम्स चाडविक ने 1932 में न्यूट्रॉन की खोज की थी। क्वेश्चन नंबर नाइन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इसका उत्तर ऑप्शन है नील्स बोहर ने की थी इलेक्ट्रॉन की खोज। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कौन सा मॉडल एक परमाणु की स्थिरता की व्याख्या करने में सक्षम नहीं है? इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन बी रदरफोर्ड मॉडल। तो रदरफोर्ड मॉडल परमाणु की स्थिरता की व्याख्या करने में सक्षम नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, उस परमाणु का नाम बताइए जिसके न्यूक्लियस में कोई न्यूट्रॉन नहीं है। तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन परमाणु का नाम है जिसके न्यूक्लियस में कोई न्यूट्रॉन नहीं है।
Question number twenty two, very very important question है ये, पदार्थ के परमाण्विक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया है? पदार्थ के परमाण्विक का सिद्धांत सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी जॉन डाल्टन। तो जॉन डाल्टन ने पदार्थ के परमाण्विक का सिद्धांत सर्वप्रथम प्रतिपादित किया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? इस क्वेश्चन का उत्तर है ऑप्शन सी न्यूट्रॉन। तो न्यूट्रॉन एक अस्थायी कण है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, परमाणु में कौन से मूल कण समान संख्या में होते हैं? परमाणु में कौन से मूल कण समान संख्या में होते हैं? क्वेश्चन का उत्तर है ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। परमाणु में मूल कण जो है समान संख्या में होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण किसने किया था? सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आ, आ, आवेश का निर्धारण किसने किया था? इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन बी मिलिकन। तो मिलिकन ने सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज किसने की थी? इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन बी डी ब्रॉगली। तो डी ब्रॉगली ने इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज की थी। Question number twenty seven, very very important question है, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप से रह सकता है? डाल्टन डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप से रह सकता है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी सही हो जाएगा, परमाणु। तो परमाणु सीधा डाल्टन के के परमाणु सिद्धांत के अनुसार परमाणु छोटा कण स्वतंत्र रूप से रह सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, किन किरणों के प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया जा सकता है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए अल्फा किरण। तो अल्फा किरण के प्रकीर्ण प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, positron किसका प्रतिकरण है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन का प्रतिकरण है पॉजिट्रॉन। क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्न में किसने आणविक सिद्धांत को प्रतिपादित किया था? तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी जॉन डाल्टन। तो जॉन डाल्टन ने आणविक सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में जाता है तो?
तो इसका उत्तर है ऑप्शन है ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में जाता है तो ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन बी हाइजनबर्ग ने किया था अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किसी तत्व की रासायनिक प्रकृति निर्भर करती है। इसका उत्तर ऑप्शन सी संयोजी इलेक्ट्रॉन पर निर्भर करती है किसी तत्व की रासायनिक प्रकृति। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किसी तत्व के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं। तो इसका उत्तर ऑप्शन बी परमाणु संख्या पर निर्भर करते हैं किसी तत्व के रासायनिक गुण। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, परमाणु अभाज्य है, यह निम्नलिखित में से किसने प्रस्तावित किया था? तो इसका उत्तर ऑप्शन है डाल्टन ने प्रस्तावित किया था परमाणु अभाज्य है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, परमाणु संरचना का मॉडल किसने विकसित किया था? क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन सी बोहर तथा रदरफोर्ड ने किया था परमाणु संरचना का model. Question number thirty seven, carbon का परमाणु मांक छह है तथा परमाणु भार बारह है, तो इसके नाभिक में कितने प्रोटॉन होते हैं? तो इसका उत्तर ऑप्शन है छह। तो कार्बन का परमाणु मांक छह है तथा परमाणु भार बारह है, तो इसके नाभिक में छह प्रोटॉन होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, किसी परमाणु के परमाणु द्रव्यमान और द्रव्यमान संख्या के अंतर को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी द्रव्यमान क्षति कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, रासायनिक तत्व के अणु के संदर्भ में चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध है। तो इसका उत्तर ऑप्शन डी चक्रण है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, किसी तत्व के परमाणु की दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या हो सकती है। तो इसका उत्तर ऑप्शन ए आठ हो सक-, हो सकती है। किसी तत्व के परमाणु की दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या आठ हो सकती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्न में से किसे विभाजित नहीं किया जा सकता? तो इसका उत्तर ऑप्शन बी फोटोन। नाभिक, धन आयन और परमाणु को भी अभी विभाजित किया जा सकता है और फोटोन को नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, एक ही रासायनिक तत्व के विभिन्न प्रारूपों को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर ऑप्शन डी इलोट्रॉप्स कहते हैं, अपरूप कहते हैं एक ही रासायनिक तत्व के विभिन्न प्रारूपों को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, किसी तत्व की परमाणु संख्या पैंतीस है तथा अठारह इलेक्ट्रॉन है, तो उस तत्व में प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी?
इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन बी अठारह होती है। किसी तत्व की परमाणु संख्या पैंतीस है तथा अठारह इलेक्ट्रॉन है तो। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, निम्न में आविष्कार आविष्कारक का कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे आविष्कार और आविष्कारक का नाम दिया है, इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है? तो वो electron J J Thomson, proton Rutherford, photon Yukawa, neutron Chadwick. तो इसका यहाँ पे ऑप्शन सी फोटोन युकावा ने नहीं आविष्कार नहीं किया था, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जे जे थॉम्सन ने आविष्कार किया था, प्रोटॉन का रदरफोर्ड ने किया था, न्यूट्रॉन का चैडविक ने किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? इस क्वेश्चन का तो ऑप्शन बी परमाणु क्रमांक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन है परमाणु क्रमांक है, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, तत्व और यौगिक के अणुओं को किसके द्वारा दर्शाया जा सकता है? इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन है रासायनिक सूत्र द्वारा दर्शाया जा सकता है तत्व और यौगिक के अणुओं को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की थी? इसका उत्तर ऑप्शन डी रदरफोर्ड ने की थी, अल्फा और बीटा किरणों की खोज। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, एक रेडियोधर्मी तत्व जिसके भारत में बड़े भंडार पाए जाते हैं, तो एक रेडियोधर्मी कौन सा है जिसके भारत में बड़े भंडार पाए जाते हैं? इस क्वेश्चन का उत्तर है ऑप्शन बी थोरियम। थोरियम में भारत जो एक रेडियोधर्मी तत्व है जिसके भारत में बड़े भंडार पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, और इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों, नाभिक से निकलने वाले विकिरणों में किसकी वेधन क्षमता सर्वाधिक होती है? नाभिक से निकलने वाले विकिरणों में किसकी वेधन क्षमता सर्वाधिक होती है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। इस क्वेश्चन का उत्तर है ऑप्शन सी गामा किरणों। तो नाभिक से निकलने वाले गामा किरणों में की वेधन क्षमता सर्वाधिक होती है। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पर नए हो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों दोस्तों हमारी Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, नॉलेजेबल लगते हैं, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।